स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल HP SUCCESS CLASSES में। दोस्तों, मैं Himanshu cleared IBPS CLERK exam and selected in Bank of India. आप लोगों के सामने दोस्तों मैं अपना RRB PO 2020 का स्कोर कार्ड शेयर करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो पूरी देखना और मैं इसके अंदर सब कुछ बताऊंगा, ठीक है। तो मेरा स्कोर कैसा रहा, मेरा एक्सपीरियंस इस एग्ज़ाम का, तो आप वीडियो पूरी देखना दोस्तों। वीडियो लाइक ज़रूर करना और चैनल पर अगर आप नहीं जुड़े हो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है। तो अब अपन स्टार्ट करते हैं दोस्तों। मैं अपना स्कोर कार्ड बताता हूँ आपको, ठीक है। तो दोस्तों ये मेरा पहला अटैम्प्ट था RRB PO का, ठीक है। तो और मैंने गुजरात से फिल किया था दोस्तों। अब मेरे स्कोर देख सकते हो आप, टोटल स्कोर मेरा 57 था और 2.75 मार्क्स से मेरा प्री दोस्तों रह गया, क्लियर नहीं हो पाया। और अब मेरे मार्क्स बताता हूँ, देखो रीजनिंग में मेरे मार्क्स आए दोस्तों 40 में से 32.50 और क्वांट के अंदर मेरा आए 40 में से 24.50 और टोटल आए मेरे दोस्तों 57 मार्क्स। और कट ऑफ कितनी थी ओबीसी की 59.75। और गुजरात और राजस्थान से दोस्तों 2020 के अंदर बहुत ही हाई कट ऑफ चली गई थी, क्योंकि बैंक ऑफ बड़ौदा ने एग्ज़ाम से एक मतलब प्री का रिजल्ट से दो दिन पहले, तीन दिन पहले वैकेंसी विड्रॉ कर ली थी। उन्होंने बोला था कि हम अपना एग्ज़ाम नाबार्ड के थ्रू करवाएंगे और फिर मेंस के अंदर वापस ऐड कर दी, इसलिए काफ़ी हाई कट ऑफ चली गई। और अब दोस्तों मैं अपने अटैम्प्ट बताता हूँ कि मैंने कितने अटैम्प्ट किए इस पेपर के अंदर, ठीक है। तो मैंने दोस्तों इस पेपर के अंदर 60 अटैम्प्ट किए थे और दोस्तों मेरे को तो मेरा पेपर अच्छा लगा था कि मैंने अच्छे अटैम्प्ट किए हैं और 60 अटैम्प्ट किए हैं। और दोस्तों मेरा 12 सितंबर को दोस्तों पहली शिफ्ट में पेपर था। तो आरआरबी में क्या हुआ था दोस्तों, इंटरफेस चेंज आया, तो उस वजह से मेरे रीजनिंग के अंदर स्टार्ट में 2 से 3 मिनट वेस्ट हो गए, क्योंकि नया इंटरफेस देखा तो दोस्तों कुछ समझ में नहीं आया, क्योंकि वैसा इंटरफेस पहले कभी भी नहीं आया था किसी भी एग्ज़ाम में, इसलिए प्रॉब्लम हुई। तो रीजनिंग मेरे थोड़ी सी ख़राब हो गई। मेरे रीजनिंग में दोस्तों 34 अटैम्प्ट थे, 34 थे, एक पजल मेरे रह गई थी और एक वो मिसलेनियस वाला क्वेश्चन। और क्वांट के अंदर दोस्तों, क्वांट के अंदर मैंने 26 अटैम्प्ट किए थे, ठीक है। तो अब आप खुद सोच रहे होंगे कि 26 अटैम्प्ट किए, 24.50 आए और रीजनिंग में thirty six, thirty four attempt किए, 32.50 कैसा है। तो दोस्तों ये हुआ नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन का बहुत बड़ा रोल है दोस्तों। तो नॉर्मलाइजेशन हुआ है मेरे इसके अंदर, नॉर्मलाइजेशन, क्योंकि मेरी शिफ्ट ईजी I इसलिए नॉर्मलाइजेशन हुआ। और इसके अंदर दोस्तों शायद मैं भी मेरे रीजनिंग के अंदर एक क्वेश्चन रॉन्ग हुआ है, इसलिए मेरे मार्क्स ज़्यादा कम हो गए। तो आप लोग दोस्तों ये पूरा ध्यान रखना, चाहे आप 58 क्वेश्चन ही बना रहे हो तो 58 के 58 ही करेक्ट होने चाहिए, क्योंकि प्री के अंदर दोस्तों एक्यूरेसी के मार्क्स मिलते हैं, इसलिए मैं आप लोगों को पूरा बता रहा हूँ। और मेरा एक फ्रेंड दोस्तों, उसका मेरी अगली वाली शिफ्ट में था, उसने किया दोस्तों 61 क्वेश्चन, ठीक है, 61 किए और उसके 61 ही सही थे, तो उसके मार्क्स कितने आए दोस्तों आप खुद अभी आपको पता चलेगा, उसके मार्क्स आए 67 पॉइंट समथिंग कुछ आए और उसका फाइनल सिलेक्शन भी हो गया दोस्तों RRB PO के अंदर।
तो आप लोग ये गलती मत करना दोस्तों, एक्यूरेसी सबसे ज़्यादा मैटर करती है। अभी आप मॉक टेस्ट दे रहे हो तो एक्यूरेसी रखना, क्योंकि एक्यूरेसी से ही आपका सिलेक्शन होगा। एक्यूरेसी मैं बता रहा हूँ, एक्यूरेसी पूरी रखो दोस्तों। और आरआरबी के अंदर दोस्तों सेक्शनल कट ऑफ तो होती है, आप देख सकते हो ये लिखी हुई है, बट सेक्शनल टाइमिंग नहीं होती है। बट स्टूडेंट को प्रॉब्लम आती है दोस्तों, क्योंकि 45 मिनट कंपोजिट मिलते हैं, अब कहाँ से स्टार्ट करें वो पता नहीं चलता है। तो अगर आप लोगों को दोस्तों इसके ऊपर वीडियो चाहिए कि सेक्शनल कट ऑफ होती है, तो आपको अगर डाउट हो कि सेक्शनल कट ऑफ है और सेक्शनल टाइमिंग नहीं है, आप लोगों को कैसे अटैम्प्ट करना है, तो अगर आपको स्ट्रेटजी चाहिए हाउ टू अटैम्प्ट, तो आप कमेंट करना, मैं बताऊंगा मेरी स्ट्रेटजी हाउ टू अटैम्प्ट कि मैंने कैसे अटैम्प्ट किया था पेपर। और मेरा दोस्तों फिर मैं रीजनिंग के अंदर फोर्टी क्वेश्चन कर लेता, बट मेरे एक गलती हो गई दोस्तों, मैंने एक पजल को दोस्तों दो बार कर ली, दो मिनट मेरे वेस्ट हो गए, इसलिए इसलिए मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। बाकी आरआरबी के अंदर मैं काफ़ी ज़्यादा श्योर था कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा सिक्सटी क्वेश्चन के बावजूद। बट आप लोग पहले प्रेडिक्ट मत करना कट ऑफ, लास्ट ईयर की कट ऑफ देख लो आप, बट पहले ये मत सोचना कि इतनी जाएगी, क्योंकि मेरे गुजरात की जो 2019 की कट ऑफ थी वो थी दोस्तों 43 ओबीसी की, और 2020 कट ऑफ आप देख सकते हो कितना ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है इस कट ऑफ के अंदर। इसलिए पहले जज मत करना कि इतनी कट ऑफ जाएगी, आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है। आपको सिक्सटी फाइव प्लस क्वेश्चन करने हैं तो आपको कैसे करने हैं, कितना टाइम क्वांट को देना है, कितना रीजनिंग को देना है, तो इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। आप लोग कमेंट करना ज़्यादा से ज़्यादा, जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे स्ट्रेटजी के ऊपर कि कैसे अटेम्प्ट करना है पेपर को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों इसके लिए आरआरबी में, क्योंकि इंग्लिश नहीं आती है इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप चैनल पे और दोस्तों चैनल पे नहीं जुड़े हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो दोस्तों, और बेल आइकन को दबा दो। और इसी चैनल पे दोस्तों मैंने क्वांट और रीजनिंग की काफ़ी सारी वीडियो बना रखी है प्री और मेंस के लिए, और मेंस के लिए HIGH LEVEL DI में पढ़वा पढ़ाता हूँ दोस्तों। और अभी मेरा 19 को डीवी है, उसके बाद डीवी होने के बाद दोस्तों अपन डायरेक्ट ऑनलाइन क्लासेज ही करेंगे और HIGH LEVEL DI और मेंस का बहुत अच्छे से पढ़ेंगे दोस्तों। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों। बहुत ज़्यादा हार्डवर्क कर रहा हूँ मैं चैनल के लिए, बट आप लोगों के लिए, बट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, आप लोगों का ही चैनल है दोस्तों, ठीक है। तैयारी करते रहो, और भी कोई भी वीडियो चाहिए कमेंट कर देना। Okay, have a nice day दोस्तों।